दोस्तों सभी को iSpeed Internet चाहिए इसलिए सभी 4G SIM Card और 4G Mobile खरीद रहे हैं लेकिन मेरा आपको सवाल है कि क्या आपके पास 4G Mobile और 4G SIM Card में 4G डेटा होने के बावजुद भी iSpeed Internet है सायद नहीं तो यह वीडियो पुरा देखिए इस वीडियो में मैं आपको कुछ वेसे टिप्स बताने की कोसिस करूँगा जो आपके श्लो इंटरनेट की स्पीड बढ़ाने में काफी सहायता करेगा तो आई यह सरू करते हैं इंटरनेट स्पीड बढ़ाने के लिए सबसे पहले हम नेटवर्क सेटिंग करेंगे इसलिए मैं उपन करता हूँ सेटिंग दोस्तो मेरे पास रेडमी फोरे है आपका स्मार्टफोन अलग हो सकता है इसलिए सेटिंग के ओप्षन में रिफरेंस हो सकता है लेकिन में बात वही है कि आपको उपने स्मार्टफोन में में जो उप्षन बताने वाला हूँ वो पता लगा के सेट करना है अगर आपको बिल्खुल पता नहीं हो तो थोड़ी मुस्किल हो सकती है लेकिन इतना भी मुस्किल नहीं है यह सेटिंग सभी स्मार्टफोन में होते हैं मेरे मोबाइल के सेटिंग में आपको SIM card और Mobile Networks नजर आ रहा है आपके मोबाइल में साइट दूसरा option हो सकता है जैसे कि Mobile Networks या Network Setting यहां मेरे मोबाइल में SIM card सेटिंग में Idea or Oda phone नजर आ रहा है मेरे Idea SIM में 4G data available है इसलिए में Idea पर टेप करता हो यहां मैं दिखाई दे रहा है Preferred Network Type उस पर हम टेप करेंगे दिखे मेरे Mobile में 3G network selected है इसलिए अगर आपके phone में भी 3G या 2G network selected होगा तो 4G Mobile, SIM card और 4G data available होने के बावजूद भी 4G speed में ही मिलेगी आपको यहां सिलेक्ट करना होगा Preferred LTE LTE का मतलब होता है 4G तो आपके option में सायद Preferred 4G भी option हो सकता है तो यहां हम सिलेक्ट करेंगे Preferred LTE ज्यादा तर स्मार्टफोन में 2G, 3G, 4G network के Auto Connect option भी होते है तो मेरी सला है कि आप ये वाला option ही चुने क्योंकि आपके एरिया में अगर 4G network अवेलिबल नहीं होगा तो automatically 3G या 3G network अवेलिबल नहीं होने पर 2G network automatically connect हो जाएगा तिरसे 4G network उपलगत होने पर automatically 4G network connect हो जाएगा इसलिए में आपको 2G, 3G, 4G वाला option चुनने की सला देता हूँ दोस्तों network setting में यहां आपको एक और setting नजर आएगा mobile network यहां पर select network automatically own रखे ताकि जो भी network available होने पर auto connect हो जाएगा यह feature तभी काम करेगा जब आपने preferred network type में multiple network select किये हो जैसा कि आपने देखा 2G, 3G, 4G उसके बाद iSphere internet के लिए आपके mobile में कम से कम 1GB free space available होनी चाहिए जो online data temporary save करने के लिए काफी useful होती है उसके बीन आप iSphere internet नहीं चला सकते हैं आपके mobile में internet के लिए कितनी memory available है देखने के लिए setting में storage select करें यहां आप available free space देख सकते हो और last में मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो मैंने खुद notice किया है दोस्तो मैंने notice किया है कि 4 और से बंध कमरे में मेरे mobile में 4G SIM card और 4G data होने के बावजुद भी कभी-कभी 2G speed तो कभी-कभी मेरे mobile में Google search करने में भी problem होती थी और जब दर्वाजा कोल के देखा तो थोड़ी देन में Google search आसानी से होने लगा तो दोस्तो मेरे इसाब से अगर आप बंध कमरे में 4G internet speed की आसा कर रहे हैं तो साइद आपको इतनी speed नहीं मिल पाएगी जितनी आप चाहते हैं तो दोस्तो आई speed internet चलाने के लिए साइद ए वीडियो आपके लिए useful रहा होगा मेरी आप से बीनती है कि आप अपने दोस्तों को भी ये वीडियो सेर करें ताकि आई speed internet का मज़ा आपके दोस्त भी ले सकें तो मिलते हैं नए वीडियो में नए तक्रिक के साथ आपका दिल सुपरें